हमारा टारगेट है NEET 2025 का एग्जाम, 2025 का एग्जाम, और साथ ही इन्हीं चैप्टर्स को लेकर के परेशान भी रहते हैं और इन्हीं चैप्टर्स का आपके एग्जामिनेशन में ज्यादा वेटेज भी होता है। बॉटनी के पोर्शंस को कवर करते हुए जूलॉजी को भी कंप्लीट करवाया जाएगा। So hello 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 everyone, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel BIOWALA'S by Hemant sir में। सफलता आपकी, मार्गदर्शन मेरा। प्यारे विद्यार्थियों, साथियों और दोस्तों, आज ये फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैं आप सबके साथ कुछ जनरल बातें डिस्कस करने वाला हूं, कुछ बातों को लेकर के मैं आप सबके साथ रूबरू होने वाला हूं। देखिए, आज से मैं YouTube पर एक नई जर्नी स्टार्ट करने वाला हूं, न्यू जर्नी स्टार्ट करने वाला हूं और आप सभी साथियों और आप सभी विद्यार्थियों से सहायता की उम्मीद करता हूं, सहयोग की उम्मीद करता हूं। देखिए, ये न्यू जर्नी स्टार्ट करने के पीछे मेरा एक महज मकसद ये है कि जो कंटेंट और फील और मटेरियल मैं बच्चों को ऑफलाइन प्रोवाइड करता हूं, वही कंटेंट और वही फील आप सभी को घर बैठे ऑनलाइन भी प्रोवाइड किया जाए। प्यारे विद्यार्थियों, मैं आप सबसे इस जर्नी में सहयोग की उम्मीद करता हूं। देखिए, एज ए biology मेंटोर मेरा मानना है कि biology में कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जिनको समझने में, जिनके कंसेप्ट को याद रखने में आप सभी विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस फील होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आप महसूस करते हैं। सबसे पहले YouTube पर इन्हीं चैप्टर्स को मैं स्टार्ट करने वाला हूं और इन्हीं चैप्टर्स के वीडियोस आप सबके सामने लाने वाला हूं। देखिए, मैं आपको बता दूं कि मेरा मानना यह है, एज ए biology मेंटोर मेरा मानना यह है कि मेरे अंदर इस biology सब्जेक्ट को लेकर के जो भी समझ है या फिर जो भी नॉलेज है, मैं आप सभी को इन सभी ऑनलाइन वीडियोस के थ्रू अवेलेबल करवाना चाहता हूं, उस नॉलेज को शेयर करना चाहता हूं, आप सबके साथ साझा करना चाहता हूं। देखिए, अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे वीडियो हैं जिसे सबसे पहले इस चैनल पर अपलोड किया जाएगा, आपके अपने इस YouTube चैनल पर अपलोड किया जाएगा। देखिए, मैं आपको बता दूं कि पूरे कंप्लीट biology को कवर करवाने वाला हूं और इस पूरे कंप्लीट biology में दोनों ही मीडियम की बात करेंगे, इंग्लिश मीडियम की भी बात की जाएगी, हिंदी मीडियम के वीडियो लेक्चर भी अपलोड होंगे, बॉटनी के पोर्शंस को कवर करते हुए जूलॉजी को भी कंप्लीट करवाया जाएगा। हमारा टारगेट है NEET 2025 का एग्जाम, 2025 का एग्जाम, और जिसमें आप सभी, मेरा मानना है कि मेरे मेहनत करने के बाद सफल भी होंगे, अगर आप भी मेरे साथ जुड़े रहते हैं और मेरे साथ-साथ मेहनत करते हैं। देखिए, हम बात करते हैं कि सबसे पहले किन चैप्टर्स को मैं स्टार्ट करने वाला हूं। कल से जो वीडियो स्टार्ट होगा, क्योंकि आज जो ये वीडियो है केवल हम जनरल बातें ही करने वाले हैं इस वीडियो में, बेसिकली जो है कल से वीडियो स्टार्ट होगा। तो कल सबसे पहले पहले जिस चैप्टर को स्टार्ट करने वाला हूं, जो चैप्टर मैं समझाने वाला हूं, वो है जेनेटिक्स पार्ट फर्स्ट, जिसे एनसीईआरटी ने बोला है principle of inheritance and variation.
प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस और वेरिएशन, जिसे जेनेटिक्स पार्ट फर्स्ट भी कहा जाता है, पहले कल से रोजाना शाम छः बजे, है ना, इवनिंग सिक्स ओ क्लॉक मैं आपसे मिलूंगा और शाम छः बजे डेली बेसिस पे जेनेटिक्स के वीडियो अपलोड किए जाएंगे। डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ साथ आपको ये वीडियो जो है प्रोवाइड किया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि एक जेनेटिक्स के इन सभी वीडियोस जो कि अपलोड करने वाला हूं उसमें क्या-क्या अवेलेबल करवाया जाएगा, क्या-क्या वहां पे शामिल किया जाएगा उस वीडियो में। देखिए, वीडियो जो है डिटेल होगा, पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा। वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे जेनेटिक्स के कंप्लीट थ्योरी की, जितने भी कंसेप्चुअल पॉइंट होते हैं, जितने भी एनसीईआरटी के डायग्राम हैं, जितने भी टेबल हैं, उस कंप्लीट एनसीईआरटी के डायग्राम और टेबल का रिव्यू मैं आप सबके साथ साझा करूंगा। साथ साथ मान लीजिए कि कोई भी एक लेक्चर अपलोड होता है, उस लेक्चर से रिलेटेड जितने भी पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ रखे होंगे मैं वो भी डिस्कस करूंगा और इसके साथ साथ न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी अपना अलग ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जब हम बात करते हैं जेनेटिक्स पार्ट फर्स्ट की तो। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो कुछ और चैप्टर को हम देखते हैं जिसको लेकर के काफ़ी बच्चे जो हैं परेशान रहते हैं, उनको उनके रिएक्शंस, उनके टेबल, उनके साइकिल, उनके पाथवे याद करने में प्रॉब्लम होती है। देखिए, अगर हम बात करें यहाँ पर बॉटनी वाले पोर्शन में आने वाले प्लांट फिजियोलॉजी यूनिट की, इसमें भी स्पेशली दो चैप्टर ऐसे हैं जिसको समझना विद्यार्थियों के लिए कठिन रहता है, जिसको मैं स्टार्ट करने वाला हूं। देखिए क्या है, एक चैप्टर तो है यहां पर respiration in the plant, plant में होने वाले रेस्पिरेशन के प्रोसेस की अगर बात करें या फिर फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस की बात करें जो कि हायर प्लांट में होता है। देखिए, इन दोनों चैप्टर को लेकर के बच्चे काफी परेशान रहते हैं। वो सोचते हैं कि इनमें आने वाली जो लाइट रिएक्शन है, डार्क रिएक्शन जैसे केल्विन साइकिल कहा जाता है, उसके रिएक्शंस जो हैं उनको सीक्वेंस में याद नहीं हो पाता। साथ साथ अगर हम रेस्पिरेशन की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि ग्लाइकोलाइसिस जो है, क्रेब साइकिल याद करना होता है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन का साइकिल याद करना होता है, फर्मेंटेशन का प्रोसेस है ना, पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जैसे टॉपिक जो है बच्चों के लिए काफी टफ रहता है। तो कुछ नए तरीके से, नए अंदाज के साथ और कुछ कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर के मैं वीडियो बनाने वाला हूं और अपलोड करने वाला हूं। देखिए, हमने यहां पर genetic part first principle of inheritance and variation की बात की, प्लांट फिजियोलॉजी की बात की, जेनेटिक्स सेकेंड पार्ट की अगर बात करते हैं जिसे एनसीईआरटी ने बोला है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, इसके वीडियो भी अपलोड किए जाएंगे। बायोटेक के बेटा ट्वेल्थ क्लास का पोर्शन है, बायोटेक के दो पोर्शंस दिए गए हैं या यूं कहें कि दो चैप्टर दिए गए हैं। एक है यहां पर बायोटेक्नोलॉजी फर्स्ट और एक है बायोटेक सेकेंड। बायोटेक फर्स्ट जो है उसमें प्रिंसिपल और प्रोसेस की बात की गई है और बायोटेक सेकेंड जो है उसमें एप्लीकेशंस की बात की गई है।
इस चैप्टर को भी अपलोड किया जाएगा। सबसे पहले इन चैप्टर्स को मैं चाहता हूं अपलोड करूं ताकि विद्यार्थी इन्हीं चैप्टर्स को लेकर के परेशान भी रहते हैं और इन्हीं चैप्टर्स का आपके एग्जामिनेशन में ज़्यादा वेटेज भी होता है। देखिए, इसके साथ साथ अगर हम बात करें यहाँ पर इकोलॉजी, इकोलॉजी में आने वाले जो तीन चैप्टर हैं as per the new syllabus of the NTA, हमें उन तीनों चैप्टर को डिस्कस करना है बेटा। देखिए, इसके साथ साथ तीन चैप्टर मिलकर के इलेवेंथ एनसीईआरटी का एक यूनिट बनाते हैं, थर्ड यूनिट आप जानते हैं, जिसमें तीन चैप्टर दिया हुआ है। एक तो यहां पर सेल BIOLOGY की बात करेंगे, हम यहां पर सेल डिवीजन की बात करेंगे और बायोमोलिक्यूल की बात करेंगे। ये तीनों चैप्टर तो पूरे BIOLOGY का बेस है, है ना। इन तीनों चैप्टर में कही गई बात और डिस्कस की गई बात तो लगभग लगभग सारे ही चैप्टर में हमें पढ़ना होता है। तो मैंने अभी आपको बताया कि हम जो है किस तरह से कौन-कौन से वीडियो को प्राथमिकता देते हुए, कौन-कौन से वीडियो को प्रायोरिटी लेते हुए हम जो है आपसे मिलने वाले हैं। मैं आपसे मिलने वाला हूं और वीडियो अपलोड होने वाला है। मेरी कोशिश रहेगी कि पहले इन सभी कॉम्प्लिकेटेड जो चैप्टर हैं इनके वीडियोज आप सबके साथ साझा किए जाएं, ठीक है। स्टार्टिंग में ये सारे वीडियो लेक्चर रिकॉर्डेड मोड में रहेंगे, लेकिन आप सभी के सहयोग के बाद और आ, आप सभी के हेल्प के बाद ऑब्वियस सी बात है मैं आप सबके साथ आ, जो है जल्द से जल्द YouTube लाइव सेशन में जुड़ूंगा। देखिए, अब हमने ये बात किया कि कौन से चैप्टर जो है पहले मेरे YouTube चैनल, आपके अपने YouTube चैनल पे आने वाला है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर इन सभी चैप्टर्स का कवरेज जो है आ, वो क्या पैटर्न को फॉलो करते हुए किया जाएगा, किस पैटर्न को फॉलो करते हुए ये सारे के सारे वीडियो जो हैं अपलोड होने वाले हैं और उसका टाइमिंग क्या रहेगा, उसका शेड्यूल क्या है। मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले कल से जो वीडियो स्टार्ट करूंगा अपलोड करना वो जेनेटिक्स पार्ट फर्स्ट का रहेगा, principle of inheritance and variation का रहेगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो है इसकी टाइमिंग क्या रहेगी, मैंने आपको बताया भी है कि हर दिन एवरी डे इवनिंग 6 पीएम को वीडियो अपलोड होगा, आप जरूर देखें। प्रॉपर मैनर में नोट्स को मेंटेन करें, हर वो पॉइंट जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूं उसे आप नोट्स में डेली बेसिस पे ऐड करते रहें, ठीक है। अब देखिए, ये सारे के सारे वीडियो जो है स्टार्टिंग में इनिशियली मैंने आपको बता दिया रिकॉर्डेड मोड में ही अवेलेबल रहेंगे। एक और बात करते हैं, देखिए सबसे पहले वीडियो किस तरह के, किस पैटर्न के अपलोड होने वाले हैं। देखिए, पहले कुछ वीडियो जो हैं वो कंप्लीट वीडियो लेक्चर होगा, जिसमें सपोज अगर हम जेनेटिक्स की बात करते हैं तो जेनेटिक्स को अगर हम पढ़ते हैं तो काफ़ी इसका जो है ये जो पूरा चैप्टर है काफ़ी लेंदी कंसिडर किया जाता है। तो इसके लगभग जो है 14 या 15 लेक्चर कम से कम बनते हैं। तो 14 और 15 लेक्चर में ही 14 टू 15 लेक्चर के आसपास ही हम भी यहाँ पे फ्रैक्शन में डिवाइड करके वीडियो अपलोड करेंगे, सभी तरह के क्वेश्चन को वहाँ पे शामिल किया जाएगा, ठीक है। अब देखिए, कंप्लीट वीडियो लेक्चर मतलब जो कि लेंदी होने वाला है, इसके साथ साथ रेगुलर बेसिस पे बीच बीच में आ, कुछ BIOLOGY से रिलेटेड जो है कंसेप्ट लेके आऊंगा YouTube शॉर्ट वीडियो में। आप जानते हैं एक मिनट में हम BIOLOGY के कुछ महत्वपूर्ण बातें करने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को डिस्कस करेंगे YouTube शॉर्ट के रूप में। अब देखिए एक और बात बता दूं कि इसके साथ साथ कुछ कंसेप्चुअल वीडियोस भी मैं अपलोड करने वाला हूं, जिसमें एनसीईआरटी के डायग्राम, टेबल और साइकिल और अलग अलग पाथवे को लेकर के हम मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं ये सभी जो है इनिशियली वीडियो जो बनेंगे वो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए बनेंगे और हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों को भी निराश होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए हर संडे को, वीक में एक बार संडे को एक लॉन्ग वीडियो अपलोड होगा। उस लॉन्ग वीडियो को देख करके आप नोट्स बनाएं और इससे संबंधित अगर हिंदी मीडियम के लिए कोई भी लेक्चर अगर मैं आने वाले टाइम में अपलोड करता हूं तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा, या तो शॉर्ट्स में या फिर एक अलग से सेपरेट वीडियो बना करके हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए जो है अपडेट जो है जारी किया जाएगा। लेकिन फिलहाल जो अभी इनिशियली मैंने सोचा है कि हिंदी मीडियम वाले जो विद्यार्थी हैं उन सभी के लिए वीक में संडे को एक long video, one shot type की वीडियो आप इसे मान सकते हैं, जो कि अपलोड किया जाएगा। तो देखिए मैंने आपको मेरी खुद की प्लानिंग समझा दिया कि किस तरह से आ, किस तरह के शेड्यूल और पैटर्न को फॉलो करते हुए मैं आप लोगों के साथ मिलने वाला हूं YouTube पर। मुझे उम्मीद है कि आप सभी साथीगण, आप सभी विद्यार्थी और आप सभी दोस्त मेरी हेल्प करेंगे, मेरी सहायता करेंगे। मिलते हैं कल से रोजाना शाम इवनिंग छः बजे। नमस्कार।